नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों, देश में कुछ ऐसे कदम उठाए जा रहे हैं जिससे कि हमारे खुद के देश में एक जो स्वदेशी इंजन है वो यहाँ पर तैयार हो सके, जिसमें सबसे पहले तो हमारा ये प्लान है कि हम किसी विदेशी कंपनी के साथ में एक जॉइंट वेंचर को सेटअप करेंगे, जिसके अंतर्गत हम 110 किलो न्यूटन से लेकर के 125 किलो न्यूटन का जो एक फ्यूचरिस्टिक इंजन है वो हमारे देश में बना सके। इसके बाद में हमारा जो कावेरी इंजन का प्रोग्राम है तो उसके माध्यम से भी अब हम अपना जो खुद का स्वदेशी इंजन है उसे यहाँ पर बनाना चाहते हैं। और हाल ही में हमारे कावेरी इंजन को लेकर के देश में जो डेवलपमेंट्स और साथ में सपोर्ट मिला है, उसके बाद आप कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं इस प्रोग्राम से एक बड़ी आशा हमारी जुड़ी है। क्योंकि सबसे पहले तो हमारी GTRE और DRDO ने सिक्स स्पिन ऑफ प्रोग्राम को लॉन्च किया, जिसके अंतर्गत हम खुद के देश में एक जो स्वदेशी इंजन है उसे बनाने वाले हैं। साथ ही साथ जेट इंजन से रिलेटेड जो कई टेक्नोलॉजीज़ है उनको भी हमने मास्टर कर लिया है। लेकिन अब इसके बाद हमारे कावेरी इंजन प्रोग्राम को एक बड़ा सपोर्ट मिला है और यहाँ पर आप सब कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं भविष्य में हमारी सरकार के द्वारा भी इसके लिए जो सपोर्ट और पैसा है वो यहाँ पर प्रोवाइड कराया जा सकता है। क्योंकि सबसे पहले तो खबर के अनुसार हमारी HAL के जो पूर्व अध्यक्ष है उन्होंने हमारे कावेरी इंजन प्रोग्राम को दोबारा से रिवाइव करने को लेकर के जो समर्थन है वो यहाँ पर दिया है। और इसी लिस्ट में सबसे बड़ा नाम जुड़ चुका है हमारी भारतीय वायुसेना के पूर्व IAF chief R K S Bhadauria sir ji का। आप सबको पता है कि ये कितने ज़्यादा एक्टिव और हमारे जो स्वदेशी वेपन्स हैं उनको लेकर के काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव अप्रोच को अपनाते थे कि हमको जल्द से जल्द हमारे जो स्वदेशी वेपन्स हैं उनको अपने बेड़े में शामिल करना चाहिए। तो आर के एस भदौरिया जी पहले से ही हमारा जो आत्मनिर्भर भारत का प्रोग्राम है इसके काफ़ी ज़्यादा बड़े समर्थक है और साथ ही साथ इन्होंने भी काफ़ी ज़्यादा प्रयास किए हैं जिससे कि हमारे जो स्वदेशी वेपन्स हैं उनको काफ़ी ज़्यादा बड़ा बूस्ट मिल सके। इन्हीं के अंडर इन्होंने ये कहा था कि अब से भविष्य में भारत कोई भी फिफ्थ जनरेशन का जो फाइटर जेट है उसे इंपोर्ट नहीं करने वाला है, चाहे उसमें एस यू फिफ्टी सेवन हो या फिर एफ थर्टी फाइव जैसे एडवांस फाइटर जेट ही क्यों ना हो। तो इनके बाद इनका ये कहना है कि हमको एक लगभग 90 किलो न्यूटन का जेट इंजन खुद के देश में ही बनाना चाहिए और इसका जो बेस है वो हमारा कावेरी इंजन होना चाहिए। तो इस प्रोग्राम को हम कावेरी Mk2 के नाम से भी रन कर सकते हैं, जिसका इस्तेमाल हमारे जो भविष्य के फाइटर जेट्स होंगे उनके अंदर भी किया जा सकता होगा। तो अगर आप यहाँ पर इनके जो बातें और समर्थन है इसके आधार को देखते हैं तो सबसे पहले तो हम 110 किलो न्यूटन का जो इंजन है वो यहाँ पर बनाना चाहते हैं किसी भी विदेशी कंपनी के साथ में एक जॉइंट वेंचर के माध्यम से। इसके बाद में अगर आप इनके 90 किलो न्यूटन के कावेरी इंजन की बात को देखते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले तो पास्ट में कई ऐसी डेवलपमेंट्स हो चुकी है जिससे कि कहीं ना कहीं एक होप मिलती है कि अब हमारे खुद के देश में भी हमारा जो कावेरी इंजन प्रोग्राम है वो अच्छे तरह से रिवाइव हो सकता है। क्योंकि सबसे पहले तो हमने कई जेट इंजन की जेट टेक्नोलॉजीज है उनको मास्टर कर लिया है। इसके बाद में हमारा जो ड्राई कावेरी इंजन है तो उसको भी हमने स्टेबल कर लिया है और उसके साथ जितनी भी समस्याएं थी उनको भी हमने सोल्व कर लिया है। केवल उसके आफ्टर बर्नर सेक्शन को छोड़ करके। अगर आप ड्राई कावेरी इंजन की बात करते हैं तो ये इंजन सैंतालीस से लेकर के बावन किलो न्यूटन यानी कि 47 से लेकर के 52 किलो न्यूटन Thrust को अच्छे से जनरेट कर सकता है और इसका जो इंटीग्रेशन है वो हाई एल्टीट्यूड के टेस्ट के लिए पहले से I L seventy six test bed के ऊपर किया जा चुका है। तो ये इंजन 2024 तक बन करके तैयार हो जाएगा और उस समय ये भारत के लिए एक बड़ा माइलस्टोन साबित होने वाला है और इसी के साथ में इसका मास प्रोडक्शन भी भारत के द्वारा काफ़ी ज़्यादा जल्द शुरू किया जाएगा। तो इसके बाद में हमारे देश में पहले से इतनी क्षमता है कि हम एक लगभग 73 किलो न्यूटन का इंजन तैयार कर सकते हैं, जो कि लगभग 43 किलो न्यूटन की ड्राई Thrust के साथ में आने वाला है। तो इन्हीं सारी डेवलपमेंट्स और इन्हीं सारे आधार के ऊपर हमारे भारतीय वायुसेना के प्रमुख और साथ में हमारे जो एच एल के पूर्व अध्यक्ष हैं, इनका ये कहना है कि देश में हमको कावेरी Mk2 के ऊपर भी काम करना चाहिए, जो कि एक लगभग 90 किलो न्यूटन का जेट इंजन हो सकता है। तो इस सब के बाद अब आप सब कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं हमारा तेजस, तेजस एम के वन ए, तेजस Mk2 और साथ में जो एम का होगा ये हमारे खुद के स्वदेशी इंजन्स के साथ में आने वाले हैं, जिनमें जॉइंट वेंचर और साथ में जो कावेरी इंजन के वेरिएंट्स हैं वे यहाँ पर लग सकते हैं। और इसी के साथ में शुरुआत में हम जी ई के जो एफ फोर वन फोर इंजन्स को यूज़ करने वाले हैं तो वे भी लिमिटेड टेक्नोलॉजी के साथ में 100% मेड इन इंडिया इंजन ही होने वाले हैं। तो दोस्तों ओवरऑल इन सारी डेवलपमेंट्स के बाद अब आप सबको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।
हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा, अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा, अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो।